चलिए बनाते हैं आज बच्चों की मनपसंद स्कूल टिफ़िन रेसिपी। तो बहुत ही टेस्टी, एकदम हेल्दी बनेगा ये। और इसका देखिए कलर और कितना कलरफुल बना है और एकदम क्रिस्पी टेस्टी सा ये सैंडविच बनके तैयार होगा। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले ले लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल। इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू को। आलू को मैंने उबाल के अच्छे से ठंडा करने के बाद एकदम बारीक कद्दूकस कर लिया है और एकदम बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं इसमें एक, और अपनी मनपसंद कोई भी सब्ज़ी आप इसमें डाल सकते हैं। और अब मैंने लिए थे आधे कप स्वीट कॉर्न, इसको मैंने उबाल लिया है और पाँच से छः मिनट उबालने के बाद इसको पानी हटा के इसके में डाल देते हैं इसको। और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे इसमें, चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हरी मिर्ची का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि बच्चों के लिए बना रही हूँ। तो आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डालेंगे, आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे और अच्छे से इसको हमें मिक्स करना है। तो इसमें आप मनपसंद सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, आप इसमें पनीर डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं, शिमला मिर्च, टमाटर, जो भी आपको पसंद है। तो मैं इसे केवल प्याज, आलू और स्वीट कॉर्न से ही बना रही हूँ। ये हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी सी फिलिंग बनके तैयार हो गई है। और अब हम लेते हैं ब्रेड। तो मैं वाइट ब्रेड ले रही हूँ, आपके पास जो भी अवेलेबल है ब्रेड ले सकते हैं। इसके ऊपर से हम मेयोनीज लगा देते हैं इस तरीके से। मेयोनीज की जगह आप ग्रीन चटनी या टमाटो सॉस कुछ भी आप इसमें पिज़्ज़ा सॉस या टमाटो सॉस कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन मेयोनीज वाला बच्चों को ज़्यादा पसंद आता है। तो इसको अच्छे से ब्रेड में फैला लेते हैं पूरी तरीके से। एकदम टेस्टी और क्रिस्पी सा ये सैंडविच बनके तैयार होगा। और मेयोनीज लगाने के बाद इसके ऊपर से हमने जो आलू की फिलिंग बनाई थी उसको इसके ऊपर अच्छे से फैला देते हैं। तो जो हमने ब्रेड लिए थे उसकी जगह आप वाइट ब्रेड की जगह ब्राउन ब्रेड या मल्टीग्रेन ब्रेड कोई भी ब्रेड ले सकते हैं। और आलू की फिलिंग इसमें अच्छे से फैलाने के बाद हम इसको दूसरे ब्रेड से कवर करेंगे। तो दूसरे ब्रेड में भी मैंने मेयोनीज लगा दी है इस तरीके से। तो आप इसमें एक तरफ मेयोनीज एक तरफ ग्रीन चटनी भी कर सकते हैं धनिया पुदीने वाली। तो जो भी आपके बच्चों को पसंद है आप इस तरीके से लगा सकते हैं। मेयोनीज लगाने के बाद इसे हम इसके ऊपर रख देंगे और हल्का सा इसे दबा देंगे। तो इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से ये चिपक जाएंगे और बहुत ही टेस्टी सा ये हमारा सैंडविच बनके तैयार होगा। तो ये सैंडविच हमारा तैयार है सेकने के लिए। तो इस तरीके से आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। लेकिन इसको हम सेकेंगे घी में। तो आप इसको घी की जगह बटर में भी सेक सकते हैं। मैं इसको शुद्ध घर के घी में सेक रही हूँ। एक चम्मच घी डालेंगे और इसमें हम ये सैंडविच रख देंगे।
इसको हमें दो से तीन मिनट लो फ्लेम में सेकना है और जैसे ये एक तरफ़ से सिक जाएगा, इसके ऊपर से हम फिर से घी डाल देंगे। तो इसमें मैं ऊपर से भी थोड़ा थोड़ा इस तरीके से घी लगा देती हूँ ताकि ये दोनों तरफ़ से बिल्कुल अच्छा सा फ्लेवर दे और क्रिस्पी बने। घी बटर से ये अच्छा क्रिस्पी बनता है और इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसको पलट लेते हैं। इस तरीके से सारे ब्रेडों को, सैंडविच को हम उलट पुलट के बिल्कुल बढ़िया सा क्रिस्पी कर लेते हैं। ये हो गया है अच्छा सा क्रिस्पी और इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो इसको हम अब हम कट करेंगे तो आपको कट करने से पता चलेगा कि ये कितना क्रिस्पी बना है। और ये देखिए बिल्कुल क्रिस्पी बना है, एकदम टेस्टी बना है और खाने में इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है। तो इसमें आप पनीर डाल सकते हैं, आप इसमें चीज़ डाल सकते हैं अंदर से। मैंने इसको हेल्दी तरीके से बनाया है, इसलिए मैंने इसमें चीज़ नहीं डाला है। तो आप चाहें तो इसमें चीज़ डाल सकते हैं और आपके बड़े बच्चे हैं तो इसको इस तरीके से काट के टिफ़िन में रख सकते हैं। अगर छोटे बच्चे हैं तो आप इसको और छोटा करके काट सकते हैं। तो मैं इसको और छोटा कर रही हूँ, इसके मैं एक ब्रेड सैंडविच के चार पीस कर रही हूँ एक सैंडविच के। तो इस तरीके से छोटे छोटे पीस करने से बच्चों को खाने में आसानी होती है और फटाफट ये खा लेते हैं। और ये देखिए, इस तरीके से छोटे छोटे मैंने इसके क्यूब्स में काट लिया है इसको और इसे हम टिफ़िन में इस तरीके से लगाएँगे। ये देखिए, इस तरीके से हम सारे ब्रेड सैंडविच को टिफ़िन में लगा देंगे। और थोड़ा सा ऊपर से आप इसमें हरा धनिया, मेयोनीज, चटनी या आप टमाटो केचप डाल सकते हैं। इसके साथ आप इसको रख सकते हैं जो बच्चों को पसंद है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे वीडियो को शेयर करें।